नमस्कार। एंजियोस्पर्म टेक्सोनॉमी में आज का जो हमारा कार्यक्रम है या हम कहें लेक्चर है, ये फैमिली Araceae के बारे में है, जिसका नामकरण ए एल डे जेसू ने किया था। और Araceae में एक जो मशहूर प्लांट है वो एलोकेसिया होता है, जो कि हमने सभी जानते हैं, इधर उधर हमें लगा हुआ दिख जाता है। और कॉमन लैंग्वेज में इसको एरम फैमिली कहते हैं। ये भी एक मोनोकॉट की फैमिली है, एरम फैमिली। तो आज हम लोग इसके बारे में बात करेंगे, Araceae फैमिली के बारे में। डिस्ट्रीब्यूशन हम देखें तो 109 जनरा हैं और 2755 स्पीशीज़ हैं, तो एक ठीक ठाक साइज़ की फैमिली है। थ्रू आउट वर्ल्ड ये पाई जाती है, लेकिन अगर मेनली देखा जाए तो ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन में ये ग्रो करती है। तो बहुत ज़्यादा कॉमन होती है ट्रॉपिकल फॉरेस्ट और जो वेटलैंड्स होते हैं वहाँ पर। कुछ स्पीशीज़ ऐसी होती हैं जो टेम्परेट रीजन में भी ग्रो कर जाती हैं। तो बेसिकली अगर पूछा जाए कि कौन सा क्लाइमेटिक कंडीशन चाहिए इस फैमिली के मेंबर्स को ग्रो करने के लिए, तो इसका सीधा सा आंसर होगा ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल। तो पानी की जो अधिकता है वो इसे चाहिए रहती है। प्लेसमेंट की बात हम करें तो इसमें बेंथम हुकर ने इसे कोई ऑर्डर असाइन नहीं किया था, यहाँ पे कोई ऑर्डर नहीं है। कंक्रिस्ट ने इसे एरेल्स ऑर्डर दिया पहली बार, तख्ताजान ने भी एरेल्स को रिपीट किया, डेलग्रीन ने भी एरेल्स ऑर्डर ही रखा, थॉर्ने ने भी एरेल्स रखा। लेकिन ए पी जी टू ने जो मॉलिकुलर डेटा के बेस पर क्लासिफिकेशन को उन्होंने सारा कुछ एक बार रिव्यू किया हुआ है और उसके बाद रिप्लेसमेंट कर रहे हैं, उन्होंने इसको एलिस्मेटेल्स, जो एलिस्मेटेसी फैमिली का ऑर्डर है उसमें डाल दिया एलिस्मेटेल्स में। फ़िलहाल इसका जो क्लासिफिकेशन है वो अंडर the order एलिस्मेटेल्स होगा। तो ये पुराने जितने भी चार ऑथर्स थे अलग अलग प्लांट टेक्सोनॉमिस्ट, उन्होंने एरेल्स में रखा था, लेकिन ए पी वेब ने, ए पी जी थ्री ने, ए पी जी टू ने इसको एलिस्मेटेल्स में रख दिया। सेलिएंट फीचर तो टेरेस्ट्रियल प्लांट होते हैं, इरेक्ट होते हैं और कभी-कभी क्लाइंबिंग भी हो सकते हैं। कुछ प्लांट इसमें एक्वेटिक हर्ब भी होते हैं जिनमें राइजोम्स होते हैं और कॉम्स होते हैं, दोनों ही चीज़ें मिल जाती हैं। लीव्स अक्सर इसमें बड़ी-बड़ी होती हैं और म्यूसिलेजिनस होती हैं। इन्फ्लोरेसेंस स्केपीजेरस होता है और जो स्पैडिक्स होता है वो सबटेंडेड होता है लार्ज स्पेद के द्वारा, तो इसमें भी जो मोनोकॉट का स्पेद का करेक्टर है वो रिटेन होता है। फ्लावर्स वेरी स्मॉल, फ्लावर छोटे होते हैं, पत्ते बड़े बड़े हैं लेकिन फ्लावर छोटे हैं, बहुत छोटे रिड्यूस्ड होते हैं, यूजुअली यूनिसेक्सुअल होते हैं। फ्रूट बेरी या फिर अट्रिकल होते हैं। तो ये इसके सेलिएंट फीचर हो गए। अब इसके बारे में हम विस्तार से जानेंगे।
मेजर जनरा की हम बात करें तो एंथूरियम है 900 स्पीशीज़ के साथ, ये आप यहाँ पर देख रहे हैं। इस तरह के प्लांट आपने ऑर्नामेंटल के तौर पर उगते हुए देखे होंगे। फिलोडेंड्रॉन है जो बन, जो बड़े बड़े मनी प्लांट के पत्ते हम लोग समझ के लगाते हैं, उसका नाम है फिलोडेंड्रॉन, 500 स्पीशीज़ के साथ में ये आता है। फिर है एरिसिमा, 150 स्पीशीज़ हैं, और दूसरा है एमॉरफेलस, ये 100 स्पीशीज़ हैं। तो ये एरिसिमा हो गया 150 स्पीशीज़ के साथ, और ये एमॉरफोफेलस हो गया। ये बड़ा खूबसूरत इसका इन्फ्लोरेसेंस बनता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो ये भी ऑर्नामेंटल प्लांट के हिसाब से बड़ा अच्छा माना जाता है। फिर है राइनो, राइंकोस्पोरा, 240 स्पीशीज़ हैं और ये प्लांट आपको देखने में मिल जाएगा। स्क्लेरिया है 200 स्पीशीज़ के साथ, ये दिख जाएगा। ये सब वाइल्ड प्लांट हैं, इधर उधर आपको खुले मैदानों में जब बरसात वगैरह होती है तो ये ग्रो करते हुए दिख जाते हैं। पोथास है, पोथास जिसको मनी प्लांट कहते हैं, और उसके बाद डिफिनबैकिया है 40 स्पीशीज़ के साथ, ये दिख रहा है। और सिंगोनियम है 30 स्पीशीज़ के साथ, वो हमें ये दिख रहा है। ये तीनों ही ऑर्नामेंटल प्लांट के तौर पे लगाए जाते हैं। और ये पोथास में तो मनी प्लांट का ही इसीलिए जाता है क्योंकि इसके साथ एक अंधविश्वास है कि इसके लगाने से जो है वो घर में पैसा, दुकान में पैसा और जहाँ आप बैठते हैं रोज़गार पे वहाँ पर पैसा आता है। तो बहुत जगह आप देखते हैं कि मनी प्लांट कहीं ना कहीं रखा होता है, घरों में भी रखा होता है और दुकानों में, शोरूम में, ऑफिसेज में ये सब मनी प्लांट रखते हैं। और इसकी पर्टिकुलर जो दिशा वाले लोग होते हैं, वास्तुशास्त्री होते हैं, वो इसकी दिशा भी बताते हैं, यहाँ रखिए तो ज़्यादा फ़ायदा है, वहाँ रखिए तो ज़्यादा फ़ायदा है। बहरहाल फ़ायदा तब होता है जब इंसान ईमानदारी और मेहनत से काम करता है। फिर भी ये खूबसूरती के लिए ये प्लांट बहुत अच्छे हैं। डिस्क्रिप्शन देखें तो टेरेस्ट्रियल या एक्वेटिक हर्ब की तरह ये मिल जाते हैं। आ, कुछ जो बात हुई थी कि एपिफाइट भी होते हैं, जैसे कि कुछ प्लांट हैं जो क्लाइंबिंग भी दिखा देते हैं, क्लाइंबिंग करते हैं, जैसे कि मनी प्लांट है, पोथास है, सिंगोनियम है, ये सब किसी दूसरे प्लांट का या कोई खंबे या रॉड का सहारा लेके ऊपर चढ़ जाते हैं। अक्सर लोग इन्हें धागों वगैरह से बांध देते हैं तो ये उसी के सहारे सहारे काफ़ी ऊंचाई तक पहुंच जाते हैं। यूजुअली ये राइजोम्स इसमें पाए जाते हैं, इनके राइजोम्स लगा दिए जाते हैं और ये ग्रो करते रहते हैं। आ, कुछ में कॉम्स भी पाए जाते हैं और कुछ में जो है वो फ्री फ्लोटिंग जो इसका हैबिट है वो भी होता है, जैसे पिस्टिया ये फ्री फ्लोटिंग होता है। यूजुअली म्यूसिलेजिनस होते हैं और एफाइट के क्रिस्टल भी पाए जाते हैं, तो जो कैल्शियम ऑक्सलेट है वो भी मिलता है। तो इसमें ठीक ठाक केमिकल इसका जो स्ट्रक्चर है वो भी अच्छे होते हैं। केमिकल जो इसकी केमिकल प्रोफाइल है उसमें काफ़ी चीज़ें हमें मिल जाती हैं, दूसरी फैमिलीज़ में नहीं मिलती हैं।
और इसको अगर कोई चबा वबा लेता है तो फिर मुँह पे जो है वो बहुत ही ज़्यादा कड़वा हो जाता है और मुँह बिल्कुल पूरी तरह से एक अलग अलग शब्दों में लोग अपनी जो फीलिंग है वो बताते हैं। कोई कहेगा कि ये एकदम कड़वा हो गया, कोई कहेगा कि एकदम से पूरा कटा जा रहा है या कुछ हो रहा है, लेकिन फीलिंग वैसा ही होती है जो जिसके लिए कोई पर्टिकुलर शब्द नहीं है, जिसको जिसने खाया है वही जान पाता है कि क्या हो रहा है। तो जानवर इसे नहीं खाते हैं। डिफेनबेकिया जो कि डम्बकेन कहलाता है, इसमें वेसल्स एब्सेंट होती हैं स्टेम में और लीव्स में, और सीव ट्यूब प्लास्टिड जो पी टाइप का इसमें पाया जाता है, सब टाइप टू होता है। रूट्स विद वेसल्स पाई जाती हैं, स्क्लेरी फॉर्म होते हैं, तो स्टेम और लीफ में तो वेसल्स नहीं है, लेकिन रूट में वेसल्स पाई जाती हैं। और यही भी इसी वजह से ये हम पढ़ते भी हैं कि ये एंजियोस्पर्म में पढ़ रहे हैं क्योंकि इसमें वेसल मिलती हैं। और कभी कदार वेलामिन भी मिल जाता है, जो हमने ऑर्किडेसी में देखा था, एक पोर्शन होता है जो डेड टिश्यू का बना हुआ होता है, तो वो कुछ कुछ एक मेंबर्स में वेलामिन मिल जाता है। लीव्स हम देखें तो leaves small to very large, छोटी से बहुत ज़्यादा बड़ी भी हो सकती हैं, और सब में शीथिंग बेस होता है जो मोनोकॉट का करेक्टर है, अल्टरनेट होते हैं, स्पायरली अरेंज भी हो सकते हैं, डिस्टिकस होते हैं, पीटियोलेट होती हैं या फिर सेसाइल भी हो जाती हैं, जैसे कि जो पानी में तैरता हुआ प्लांट पिस्टिया उसमें सेसाइल होती हैं। और जो वेनेशन होता है वो पैरेलल भी हो सकता है, पिन्नेट भी हो सकता है, पामेट भी हो सकता है। ऑफन कॉर्डेट, हैस्टेट या सेजिटेट, ये शेप की बात हो रही है, इन शेप में हृदय आकार या थोड़ी सी चौड़ाई और कम और लंबाई ज़्यादा, उस तरह से हैस्टेट या फिर सेजिटेट के सेजिटेट में ये होता है कि ये पिटियोल जा रहा है और नीचे की तरफ ये नीचे की तरफ पत्तियाँ के जो पोर्शन है लमाइना वो नीचे की तरफ आ जाता है, तो इसको कहते हैं सेजिटेट। स्टिप्यूल एब्सेंट होते हैं, स्टोमेटा पैरासिटिक होते हैं, टेट्रासिटिक भी मिल जाते हैं, साइक्लोसिटिक भी मिल जाते हैं, एनेमोसिटिक भी मिल जाते हैं, तो काफ़ी वेरिएशन है इसमें स्टोमेटा के संदर्भ में। ये आप पत्तियां देख लीजिए, अलग अलग किस्म की पत्तियां इसमें दिख रही हैं। ये सेसाइल लीव्स वाला है और यहाँ पर आप ये पिटियोल अच्छा सा देख रहे हैं, और ये काफ़ी बड़ी पत्ती होती है जिसमें ये पीछे की तरफ चले जाते हैं, इसको सेजिटेट कहते हैं। तो ये तो हो गई हेस्टेट, ये हो गई सेजिटेट। तो इस तरह से जो लीफ में वेरिएशन है वो मिलता है। और स्टोमेटा पैरासिटिक इस टाइप के होते हैं कि ये गार्ड सेल्स हो गई आमने सामने, उसके अलावा सब्सिडरी सेल्स होती हैं। और एनेमोसिटिक में सिर्फ ये गार्ड सेल्स होती हैं और इसके साथ कोई सहायक कोशिकाएं इसको अटैच करती हुई नहीं होती।
इन्फ्लोरेसेंस स्केपीजेरस होता है, जो कि एक स्पेडिक्स का फॉर्म होता है। तो स्केपीजेरस क्या है? Spadix consisting of dense spike. तो एक डेंस स्पाइक होती है जो आप यहाँ देख रहे हैं, subtended and enclosed by a large spathe, और ये बड़ा सा स्पेथ होता है। तो स्पेथ जो है वो एब्सेंट भी होता है, जैसे जिम्नोस्टैकस में स्पेस, स्पेथ एब्सेंट होता है और नोइंशियम में स्पेथ एब्सेंट होता है, अदरवाइज स्पेथ प्रेजेंट होता है। और स्पेथ जो कवर करता है वो इस तरह की एक डेंस स्पाइक को, तो ये तो डेंस स्पाइक हो गई और ये स्पेथ हो गया, और इन दोनों को मिला के हम बोलेंगे तो ये स्केपीजेरस इन्फ्लोरेसेंस इसको बोलते हैं। कुछ प्लांट में इस तरह से ये अम्बेल भी बनने लगता है, तो ये थोड़े से रेयर केस होते हैं। अब बात होगी फ्लावर्स की, तो फ्लावर्स जो हैं वो छोटे होते हैं, सेसाइल होते हैं, और वेरी रेयरली बहुत कम ऐसा होता है कि सब सेसाइल मिल जाती है कंडीशन। जैसे कि पेडिसेलरम में इसका नाम ही पेडी पड़ा है कि थोड़ा सा पेडिसिल मिलता है, इसलिए इसका नाम पेडिसेलरम है। यूनिसेक्सुअल होते हैं या फिर बाइसेक्सुअल भी हो सकते हैं, ये ब्रैक्टेट होते हैं, और ऑफन जो है अक्सर ये प्रेग्नेंट वाले होते हैं या फिर मेलोडोरस होते हैं, या फिर बहुत अजीब सी महक आती है वैसा भी हो सकता है। रेगुलर टू वेरी इरेगुलर होते हैं, रेगुलर भी हो सकते हैं और उसके अलावा बहुत ज़्यादा इरेगुलर भी हो सकते हैं। यहाँ पर आप एग्जाम्पल के तौर पे देख रहे हैं फिलोडेंड्रॉन का इन्फ्लोरेसेंस, जिसमें आपको ये स्पेथ दिख रहा है, और स्पेथ में भी जो ये किनारे हैं इनको कहते हैं लिम्ब और ब्लेड कहते हैं। यहाँ पर ये स्टिकी रेजिन्स पाया जाता है, इसी को पूरा यहाँ से यहाँ तक बोलते हैं स्पैडिक्स। और स्पैडिक्स के साथ में ये स्पेथ जुड़ गया तो ये स्केपीजरस हो गया। बाकी जो इसमें फ्लोरल चैम्बर होते हैं वो मिलते हैं, और मेल फ्लावर भी यहीं मिल जाते हैं स्पैडिक्स में, और फीमेल फ्लावर भी यहीं मिल जाते हैं। ये एग्जाम्पल एंथोरियम का जो परफेक्ट फ्लावर इसमें दोनों चीज़ें होती हैं उसका है। यहाँ पर इस तरह से ये एक पूरा जो स्पैडिक्स है वो बनता है और छोटे-छोटे फ्लावर निकलते हैं जिसमें फिर जो दोनों सेक्सेस हैं वो मौजूद होते हैं, मेल भी होता है फीमेल भी होता है, और यहाँ पर भी स्पेथ पाया जाता है। तो इसमें तो ऊपर नीचे अरेंजमेंट है मेल और फीमेल का, लेकिन यहाँ पर एक ही फ्लावर में दोनों हैं, तो ये इम्परफेक्ट फ्लावर का एग्जाम्पल हो गया फिलोडेंड्रॉन, और ये परफेक्ट का हो गया एंथेरियम, जिसमें कि दोनों सेक्सेस फ्लावर में मौजूद हैं। अब बात होगी पेरियंथ की, तो पेरियंथ इसमें होता नहीं है, अगर होता है तो चार से छः टेपल्स इसमें पाए जाते हैं, और कभी-कभी टेपल्स की संख्या बारह तक जा सकती है। फ्री होते हैं या फिर कोनेट भी हो सकते हैं, और यूजुअली इन टू वर्ल होते हैं। तो ये कुछ कॉमन करेक्टर जो मोनोकॉट के हैं वैसा यहाँ पर भी चलता है। तो ये आप देख सकते हैं, ये इसमें स्पेथ बन रहा है, ये इसमें, ये स्पेथ, ये स्पेथ है, और ये यहाँ पर जो इसमें पूरा एक स्पैडिक्स बनता है वो है, और ये इन्फ्लोरेसेंस का जो स्टॉक है वो दिख रहा है। पत्तियां भी इसी तरह से कवर करती हैं, एक कवरिंग बनाती है शीथिंग बेस, यहाँ पर भी ये भी ऐसे ही बना लेता है। तो ये शीथिंग बेस जो जिनको समझ में नहीं आता उनके लिए अच्छा एग्जांपल है कि इस तरह से कवरिंग हो जाती है, उसको कहते हैं शीथिंग बेस। एंडोशियम, एंडोशियम सिंगल हो सकता है जैसे कि क्रिप्टो कॉर्नी में होता है। इसके अलावा छः से बारह भी हो सकते हैं स्टेमन, जो कि फ्री भी हो सकते हैं या फिर इनके फिलामेंट जुड़े भी हो सकते हैं। यूजुअली दो वर्ल में होते हैं। एंथर्स बेसी फिक्स्ड होते हैं। डेहिसेंस जो होता है पोर से होता है। लॉन्गिट्यूडनल स्लिट्स इसमें पाई जाती हैं। ट्रांसवर्स ये भी कंडीशन हो सकती है, लॉन्गिट्यूडनल स्लिट्स भी हो सकते हैं और ट्रांसवर्स स्लिट्स भी हो सकती हैं। एक्सट्रोज होता है तो ये बाहर की तरफ खुलते हैं, ये जो एंडोशियम के लोब्स हैं। टेपिटम जो है वो अमीबॉइड होता है। पॉलन ग्रेन अपर्चुरेट होता है और कुछ केसेस में नॉन अपर्चुरेट भी होता है। तो ये थोड़े वेरिएशन इसमें है। इसमें जो करेक्टर की फिक्सिंग है वो बहुत कम जगह पर हमें देखने को मिली है। जैसे इन्फ्लोरेसेंस में जो है वो करेक्टर की फिक्सिंग तो है, लेकिन वहाँ पर भी परफेक्ट और इम्परफेक्ट फ्लावर मिल जाते हैं। बाकी छोटी पत्तियाँ मिलती हैं, बड़ी पत्तियाँ मिलती हैं, पत्तियों के शेप भी अलग अलग होते हैं। इसी तरह से छोटे फ्लावर्स मिलते हैं, वो भी अलग अलग ओरिएंटेशन दिखाते हैं। किसी में टेपल होता है, किसी में नहीं होता, किसी में नंबर बहुत ज़्यादा होते हैं। तो हम ये देखते हैं कि जो करेक्टर्स हैं उनकी स्टेबिलिटी इस पर्टिकुलर फैमिली में बहुत ज़्यादा नहीं है। अब बात करेंगे गाइनोशियम की, तो गाइनोशियम जो है वो दो से तीन कार्पल्स का हो सकता है और कभी कभार जो है वो आठ कार्पल में भी किसी पर्टिकुलर स्पीशीज़ में देखे गए होंगे। ये यूनाइटेड होते हैं, ओवरी सुपीरियर होती है, यूजुअली यूनिलोकुलर होती है और एक से पाँच ओव्यूल पाए जाते हैं इसमें। एक ही लोक्यूल के अंदर प्लेसेंटेशन एपिकल होता है, ये बहुत कम फैमिली में मिलता है जैसा यहाँ मिल रहा है, और मार्जिनल होता है। तो जैसे हमने फैबेसी वगैरह में पढ़ते हैं वहाँ पर मार्जिनल होता है, यहाँ पर भी मार्जिनल हो जाता है। रेयरली मल्टीलोकुलर कंडीशन पाई जाती है और जब कभी मल्टीलोकुलर होती है तो फिर प्लेसेंटेशन एक्साइल हो जाता है। तो प्लेसेंटेशन में भी देखिए कि एपिकल भी होता है, मार्जिनल भी होता है, एक्साइल भी होता है। तो यहाँ पर भी जो फिक्सिंग ऑफ करेक्टर है वो नहीं है। ओव्यूल ऑर्थोट्रोपस भी होते हैं, एनाट्रोपस भी होते हैं। तो ये भी एक इसमें भी वेरिएशन है कि या तो ऑर्थोट्रोपस होंगे या एनाट्रोपस होंगे। बाइटेगमिक नेचर के होते हैं, ट्यूनी न्यूसिलेट होते हैं, जैसे पिस्टिया में ये ट्यूनी न्यूसिलेट पाए जाते हैं, और या फिर क्रेसी न्यूसिलेट होते हैं। तो ये थोड़े वेरिएशन इसमें हर जगह पे हमने देखने को मिल जाते हैं। तो इसके आधार पर हम ये कह सकते हैं कि ये एक मोनोकॉट की प्रिमिटिव फैमिली है। यहाँ पर ये सारे फिगर्स हैं जो जिनके बारे में अभी तक हम लोग ने बात की। तो इसमें ये तो एक हैबिट दिख रहा है प्लांट का, जिसमें आपको ये कॉर्म लाइक राइजोम दिख रहा है, उसके बाद इसमें ये लीव्स निकली हुई दिख रही हैं। फिर हम अगर फर्टाइल स्ट्रक्चर पे जाते हैं तो फर्टाइल स्ट्रक्चर में हमको ये स्पैडिक्स दिखता है, उसके बाहर की तरफ ये स्पेद दिखता है, इसको कहते हैं हम स्केपिजेरस इन्फ्लोरेसेंस। और बाकी इनकी टीएस वगैरह काट काट के देखिए तो ये सारे स्ट्रक्चर आपको नज़र आने लगते हैं। फ्रूट्स की बात करें तो फ्रूट यूजुअली बेरी या फिर ड्रूप होता है और रेयर के केसेस में अट्रिकल होता है या फिर कैप्सूल होता है। सीड्स एंडोस्पर्मिक होते हैं और नॉन एंडोस्पर्मिक भी हो सकते हैं, तो यहाँ पर भी वेरिएशन चल ही रहा है। कॉटलीडन एक होता है तो मोनोकॉट तो है ये, इसमें तो कोई शक नहीं, ये करेक्टर फिक्स है। Pollination mainly by insect, insect के द्वारा होता है। एंटोमोफिलस पॉलिनेशन स्पेशली जो है वो बीटल्स ये करते हैं, फ्लाई और बीज भी इसमें काम में इनका सहयोग करते हैं। Dispersal of berries by bird, जो बेरी फ्रूट जहाँ बनते हैं वहाँ पर डिस्पर्सल जो है वो बर्ड से या फिर एनिमल से होता है, क्योंकि बेरीज जो है वो थोड़े भारी बीज बनाते हैं तो उसमें बर्ड्स और एनिमल की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ पर ये पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन है जहाँ पर ये आप लीव देख रहे हैं, इन्फ्लोरेसेंस देख रहे हैं, इन्फ्लोरेसेंस की डिटेल आप देख सकते हैं। उसके बाद जिसका क्लोजअप देख सकते हैं, जो फ्लावर्स हैं वो कैसे निकलते हैं, बड कैसे निकलते हैं। ये स्केपिजेरस जो इन्फ्लोरेसेंस है उसका अच्छा व्यू है। इसी तरह से ये जो स्पेथ है वो दिखाया जा रहा है कि बाहर की तरफ निकला हुआ होता है। फिर उसी को डिटेल में आप जाएंगे तो इस तरह से ये हेक्सागोनल एरियाज़ बने होते हैं जिनके अंदर से ये फ्लावर निकलता है और ये जो पोर्शन बीच का है इसमें स्टिग्मा, स्टाइल और ये किनारे की तरफ मेल पार्ट होते हैं जब कभी कंप्लीट फ्लावर होगा तब। और बाकी जो इनकम्प्लीट फ्लावर होते हैं उसमें मेल ऊपर की तरफ बनते हैं, फीमेल नीचे की तरफ बनते हैं, तो इम्परफेक्ट फ्लावर हो गए, ये परफेक्ट फ्लावर हो गए। ये लीव्स हैं जो सेजिटेट आपको बताया गया था, ये नीचे की तरफ ऐसे घूम के जा रही हैं, सेजिटेट लीव्स हो गई। और फिर ये बाकी जो इनके जो थोड़े और इनलार्ज व्यूज़ हैं फ्लोरल स्ट्रक्चर के वो आप यहाँ देख रहे हैं। ये टीएस आप देख रहे हैं जिसमें आपको लोक्यूल्स और ओव्यूल्स की पोजीशन भी दिख जाती है। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात करते हैं तो the family furnishes numerous horticulture ornamental such as pothos जो मनी प्लांट है, लोकेसिया, एरम, डिफिनबेकिया और मॉन्स्टेरा, फिलोडेंड्रॉन, जेंटिडेसिया, सिंगोनियम, ये सारे ऑर्नामेंटल प्लांट हैं, बहुत ज़्यादा इनकी ऑर्नामेंटल वैल्यू है। एपी, एपीरिमम ऑरियम, ये मनी प्लांट जो बड़ा वाला होता है वो भी इस यहाँ पर घरों में उगाया जाता है, लोग लगाते हैं। तो मनी प्लांट आपने देखा होगा पत्तियों के अलग अलग साइज़ मिल जाते हैं, तो सभी के जो बॉटनिकल नेम है वो अलग हैं। जो बहुत छोटे होते हैं वो पोथाज हैं, जो मीडियम साइज़ पत्तियाँ होती हैं वो एफीमेरम है, और बाकी बड़े बड़े में जो वो एरम भी होता है और दूसरे भी होते हैं। लेकिन मनी प्लांट की कोई भी किस्म हो वो आती इसी फैमिली के अंतर्गत है।
वहीं जो कॉर्म होते हैं कोलोकेसिया एस्कोलेंटा के, जिसको टैरो या फिर दशीन कहते हैं, और इसी तरह से अमोर्फेलस कंपेनुलेटर जिसको एलिफेंट फुट या यम कहते हैं, सब्ज़ी की दुकान पे ये दिख जाता है अक्सर। क्रिप्टोस्पर्मा और जेंथोसोमा जिसे टेनियर और याउटिया कहते हैं, और इसके अलावा जो मैक्सिकन ब्रेड फ्रूट है जिस मॉन्स्टेरा के, ये सभी के सब जो हैं वो खाने के सोर्स होते हैं और लोग इसको अलग अलग तरीके से पका के अपना खाते हैं। तो गुइयाँ वगैरह के बारे में आप जानते हैं, जिसको अरबी या गुइयाँ कहते हैं, कहीं गुइयाँ कहते हैं, कहीं अरबी कहते हैं। तो वो जो कोलोकेसिया है वो लोग इसको भी बहुत सब्ज़ी के तौर पे खाते हैं। उसके पत्ते भी जो है बेसन में लपेट के उसको तल तला के उसको भी बहुत चाव से खाया जाता है। तो इंसान खाने को तो कुछ भी खा सकता है इसके हिसाब से, बस जहर छोड़ के बाकी हर चीज़ की फूड वैल्यू तो होती होती है। Phylogeny, the family is considered to be monophyletic और ये होना बहुत ज़रूरी है। हचिनसन ने बिली, ये उनका ये विश्वास था कि ये जो है वो ड्राइव हुई है ट्राइब एस्पर डिस्ट्री से, जो कि लिलियसी के आसपास जाती है। The bisexual flower are considered to be more primitive. जो बाइसेक्सुअल फ्लावर दिख रहे थे जहाँ पर कंप्लीट फ्लावर था, ये प्रिमिटिव करेक्टर होता है। और जो इसमें यूनिसेक्सुअल फ्लावर थे जहाँ पर इन इनपरफेक्ट फ्लावर मिल रहे थे, वो माने जाते हैं ये वो थोड़े एडवांस करेक्टर हैं। जो हाल फिलहाल में जो रिसेंट क्लासिफिकेशन हुए हैं, उसने जो इस फैमिली को ऑर्डर एरेल्स में रखा, लेमनेसी फैमिली के साथ, एक्रोसेसी फैमिली भी उसी में रख दी गई। लेकिन बाद में फिर क्या है, उसे रिमूव करके सेपरेट ऑर्डर एरोकेसी का, एक्रो एक्रोसी एक्रोसीसी का बना दिया गया, एक्रोरेल्स, और एरेल्स जो है वो इसका भी प्लेसमेंट बदल दिया गया और उसको सुपर ऑर्डर एरेनी के साथ में डाल दिया गया। फिर बाद में हम देखते हैं कि इसका ऑर्डर भी बदल दिया है एपीजी ने। तो ये तो जो मॉर्फोटेक्सोनॉमी के बेस पे वो बात हुई, और जो मॉलिक्यूलर डेटा जब जुड़ जाता है तो चीज़ें कहाँ की कहाँ पहुँच जाती हैं ये कोई भी नहीं जानता। डेलग्रीन और कंक्रिस्ट ने इसको इंक्लूड किया एक्रोसेसी में अंडर ऑर्डर एरेल्स। वहीं ए पी जी टू ने और A P B G A P web ने इसको एक्रोसेसी से अलग करके सेपरेट ऑर्डर बना दिया और उस सेपरेट ऑर्डर का नाम दिया एलिस्मेटेल्स। एलिस्मेटेल्स में इसको डाल दिया, जो अभी मौजूदा इसका ऑर्डर माना जाता है। Lemnaceae being merged with Arecaceae, और लेमनेसी जो एक फैमिली कभी थी उसको एरेकेसी के साथ में ही मर्ज कर दिया गया। तो यहाँ पर दो फैमिली का मर्जर हो गया और एक ऑर्डर उसका बदल के एलिस्मेटेल्स डाल दिया गया। तो ये सब मॉलिकुलर डेटा के बेस पर हुआ।
The family is considered to be fairly uh, fairly early divergent. But जैसा मैं कह रहा था कि करेक्टर फिक्स नहीं है तो ये बहुत प्रिमिटिव फैमिली है, तो अर्ली डाइवर्जेंट इसका हुआ है और बाकी फैमिली से अलग अलग हो गए। तो एलिस्मेटेल्स में भी इसमें जो करेक्टर बाकी फैमिलीज़ के हैं उससे थोड़े से अलग हैं। बाकी फैमिलीज़ में करेक्टर में स्टेबिलिटी है, यहाँ पर करेक्टर में उतनी स्टेबिलिटी नहीं मिलती है। थॉर्ने 2003 ने रिकॉग्नाइज़ की इसमें सात सात सब फैमिली जिनने जिसमें कि उनके जो नाम दिए गए वो जिम्नो स्टैकी स्टैकिकॉइडी जिसमें एक जीनस रखा, ऑर्नेटोटॉइडी इसमें तीन जन जनरा रखी है, पोथोइडी इसमें चार जनरा रखे, मोनोस्टेरॉइडी ये इसमें बारह रखे, लेसियोइडी इसमें दस जनरा रखे, कैलोइडी इसमें एक जीनस रखा, एरोइडी इसमें तिहत्तर जीनस, सबसे बड़ा जो जो इन्होंने सब सब फैमिली ली थी वो एरोइडी थी जिसमें तिहत्तर जनरा है। और लेमनेसी को थॉर्ने ने बिल्कुल अलग फैमिली माना और उनका ये कहना था कि इसका जो मर्जर है वो गलत है और इसमें इसको साथ में नहीं जाना चाहिए। ए पी वेब ने 2003 और 2008 में इसमें सात सब फैमिलीज रिकॉग्नाइज़ की और लेकिन जो मोनेस्टेरॉइडी सब फैमिली थी जो कि थॉर्ने ने दी थी उसको मर्ज कर दिया पोथोइडी के साथ में और लेमनियोइडी को इसमें इंक्लूड कर दिया गया। तो लेमनेसी जो फैमिली थॉर्ने ने कहा था लेमनेसी इसके साथ में नहीं जाना चाहिए, अलग बनना चाहिए, उसको एपी वेब एपी वेब ने लेमनॉइडी करके इसी के साथ रख दिया। तो इस तरह से जो पांच उन्होंने दी थी और इसमें दो और अलग से एपी वेब ने जोड़ दी, तो सात सब फैमिलीज़ इस पर्टिकुलर फैमिलीज़ में अब मिलती हैं। थॉर्ने 2006 और 2007 में उन्होंने फिर इस चेंज को मान लिया और उसको फॉलो करते गए और उसके आगे फिर एक दो एडिशनल सब फैमिली जो फिलोडेंड्रॉइडी और शिस्मेटोग्लोटोइडी ये सात जनरा और सत्ताईस जनरा के साथ में थी, इसको भी इसी में डाला। लेकिन फिर बाद में क्या है कि इनको अलग किया गया था एरोइडी से, तो कुछ लोगों का ये मानना था कि एरोइडी में से इसको अलग नहीं करना चाहिए था और उसमें वहीं रहना चाहिए था, और जो पहले थॉर्ने ने पाँच बताए थे बाद में दो एपी वेब ने जोड़े वही रहना चाहिए था। लेकिन यहाँ पर ये चेंजेस होते रहते हैं और इसमें हम आप कुछ नहीं कर सकते, तो हमें तो जो हुआ है उसे पढ़ना है। तो टोटल फिर नाइन हो गई, तो पाँच से बढ़ के सात हुई, सात के बाद उसमें दो और जुड़ गई तो नाइन हो गई। तो फ़िलहाल मौजूदा वक्त में नौ इसमें सब फैमिलीज़ होती हैं। मायो एटॉल 2003 ने एनालाइज किया पांच प्लास्टिड जीनो जीन्स और लेकिन फिर भी जो है वो एक क्लियर कट रेजोल्यूशन जो है इन प्रॉब्लम्स का नहीं दे पाए। और हाउएवर the basal clade जो कि जिम्नो स्टैकिकॉइडी और ओरेनोटॉइडी है ये अपनी जगह बरकरार रहे। और वहीं लोगों का ये कहना है कि जो लेमनॉइडी है सब फैमिली, इसको ये कहा गया कि ये एक सिस्टर फैमिली की तरह माननी चाहिए और इसको जो स्टेटस है लेमनियसी करके जो पहले दिया गया था वही दोबारा रिटेन करना चाहिए, लेकिन अभी इस पर कोई ऐसी बातचीत आगे नहीं हो पाई है।
तो इस तरह से ये फैमिली भी यहाँ पर समाप्त होती है। जितनी भी इम्पोर्टेंट फीचर थे वो बता दिए गए आपको, क्या इसकी फाइलोजेनी है वो बता दी गई, क्या डिबेट हुई है वो बता दी गई, और कौन से मेजर जनरा हैं जो इस, जिसके ज़रिए ये फैमिली की हम पहचान कर सकते हैं, और कौन से फूड प्लांट हैं वो हमने जान लिया। तो अब हम यहीं पर इजाज़त चाहेंगे और फिर अगले लेक्चर में आपसे फिर मुलाकात होती है। नमस्कार।